नमस्का दोस्तों तो कैसे आप लोग तो कल एक सब्सक्राइबन ने मुझसे पूछा था कि लिथियाम आयोन बैटरी या फिर लिथियाम पॉलीमर बैटरी दोन टाइप के बैटरी में से कौन सा बैतर है क्यूं बैतर है हमें कौन सा यूज स्तमाल करना चाहिए तो इस वीडि यूज सब्सक्राइब बिल्कुल मत भूलिएगा तो लिथियाम आयोन लिथियाम पॉलीमर इसके उपर मैंने गोगूल पे या फिर बाकी सारे वेबसाइट में अच्छे से रिचार्च किया और मुझे ए पता चला जा लिथियाम आयोन और लिथियाम पॉलीमर का अंदर का जो केमिकल रियक्शन वो बिल्कुल सेम है यह जो लिथियाम आयोन बैटरी है यह दर असल एक पूराना टेकलोजी है लगबग 1912 इस साल पर एक टेकलोजी बना था लेकिन 1990 में जब सोनी कंपनी ने पहली बार लिथियाम आयोन को आपने डिवाइजेस में इस्तेमल किया त प्रस उसके आसपास जो हार्ड प्लास्टिक का केसिंग होता है वो इसमें नहीं है इसमें दर असल एलूमीनियूम का एक फॉइल होता है इसलिए यह बैठरी और भी साथ हलका होता है अब मैं आपको लिथियाम आयोन के साल लिथियाम पॉलीमार को एक्जेक्ट डिफरेंस लेकिन लिथियाम पॉलीमार बैटरी का देंसिटी काम है मतलब उतना भी ज्यादा हाई एमेज बैटरी इसमें नहीं बनता आप आपको तो पताए कुछ बैटरी ऐसा होता है बहुत जल्दी से चार्ज एब्सॉर्ब कर लेता है लेकिन जब चार्ज डिस्चार्ज करता है उसमें अलग अलग बैटरी में भेडियाशन होता है यहां पर भी बिल्कुल से लिथियाम आयोन बैटरी का जो चार्ज डिस्चार्ज बहुत बहुत ही स्लो है लेकिन लिथियाम पॉलीमर का जो चार्ज डिस्चार्ज बहुत फास्ट है मतलब लिथियाम आयोन बैटरी उस 20 degree Celsius से 60 degree Celsius के temperature पर काम कर सकता है लेकिन lithium polymer battery और भी ज़्यादा hard temperature में काम कर सकता है जैसे कि minus 20 degree से 70 degree Celsius तर और जो यह जो ion और polymer दोनों में जो सबसे बड़ा difference वो है lithium ion battery का एक ही size होता है वो square shape का होता है और आसपास एक solid plastic का casing होता है इसे ही कहते है lithium ion battery लेकिन lithium polymer battery में बहुत plastic का hard casing नहीं होता है इसलिए इस battery के shape को change किया जा सकता है इसे gold, square, lumber या फिर credit का जैसा पतला भी बना जा सकता है और क्योंके lithium ion battery का fixed shape है इसलिए इसका जो cost एक काम है इस बैटरी का वजन बहुत ही काम होगा और lithium ion battery में जो सबसे ज़्यदा डिजर्बंड है इसमें overcharge का feature नहीं है इसमें overcharge protection battery के अंदर नहीं है इसका मतलब जो भी company ये lithium ion battery को अपने devices में इस्तमल करेगा उसे अलग से overcharge protection देना पड़ेगा लेकिन lithium polymer battery के अंदर overcharge protection पहले से होता है और lithium ion technology के battery समय के साथ साथ धीरे धीरे nest होता जाता है मतलब अगर एक lithium ion battery उसमें full charge है समय के साथ साथ धीरे धीरे charge discharge होता जाएगा आप उसे इस्तमल करे या फिरे ना करे लेकिन जो lithium polymer battery वो समय के साथ साथ अपना जो energy उसे intact रखता है तो आप में आपको कुछ example दिखा होगा आपको पूरा को पूरा समझे में आ जाएगा आप इस picture में देखिए तो मैंने क्या रहा था lithium ion मतलब square shape होगा प्लास्टिक का hard casing होगा देखिए lithium ion देखिए lithium polymer एलुमिनीयफ का फॉइल और एक पतला बैटरी यहाँ भी देखिए square shape plastic casing यहाँ पर देखिए aluminium foil और इसमें देखिए camera का बैटरी square shape hard casing मतलब lithium ion battery smartphone squar shape अंदर plastic का hard casing मतलब lithium ion इसमें भी देखिए square shape plastic का hard casing और इसमें aluminium तुमीद आपको सर्वजी में आगया होगा कि यह जो लिथियम आयोन और लिथियम पॉलीमर दरसल किया है दोनों बैटरी टेक्नोजी लगबक से में सारे के सारे मोबाइल कंपनी लिथियम आयोन बैटरी को इस्तमुर करते है क्योंकि इसमें छोटे जैगा में भी ज्यादा साज़ चार्च को हम डाल सकते है जैसे हम देखेंगे पहले के जमने में 2000 में इस बैटरी आता था मोबाइल में आज 3000, 4000, आसूस के स्मार्टफोन में 5000 और पिसले साल साथ मोबाइल वाल कॉंग्रेस में 12000 में बैटरी वाला स्मार्टफोन भी लांच होगा था वो सब कुछ लिथियम आयोन में ही पॉसिबिल होता है कि उसके स्कुएर से बैटर के अंदर बहुत ज्यादा चार्च को डाला जा सकता है लेकिन लिथियम पॉलिमर का एक लिमिट होता है और लिथियम आयोन लो कोस्ट होता है ओबियसली स्मार्टफोन कंपनी वाले उसे बसांट बहुत देंगे और ये जो लिथियम पॉलिमर बैटर्च वे स्थीमिल होता है ये इसंतेमों होता है ये दिन कीला से लिथियर। तो मिलते अगले वीडियो में तब तक स्टेटों और जिम पोज़िव भी पोज़िव थेंक्यू